गुष्टार्गन चेतर के ग्राम मतिया ग्रामसभा की प्रधान शशिपाला राना के बती अर्जुनाना पर गाउं के एक वेक्ति के चुनावी रंजिश के शर्थे बहकावे में आकर गाउं के ही कुछ ग्रामीन द्वारा इसी कमपनी में पैसे जमा कराने का जुटा आरूप लगा कर गाउं में प्रधान पती को बदनाम किया जा रहा है जिसमें ग्रामीनो द्वारा अब भेकावे में आकर जुटा बयान देने की बात भी कही जा रही है साथ ही इनके द्वारा प्रधान पती को लिखित में भी दिया गया है कि आप द्वारा हमसे कोई भी कमपनी में पैसा नहीं जमाया कराया गया है और ना ही आप हमारे एजेंट है हमारा पैसा जमा कराने वाला दूसरा एजेंट था हमें गाउं में ही एक वेक की द्वारा बर्गलाया गया था कि आप ऐसे बोलोगे तो पैसा वापिस मिल जाएगा जिसके चलते प्रधान पती पर इस तरह का जूटा आरोप लगाया गया था अब उन ग्रामीनों का कहना है कि Unimex Private Li Company में हमने दूसरे एजंट के जरीए पैसे जमा कराय थे जिसमें हमारा प्रधान पती अर्जुन राना ना तो एजंट था और ना ही हमने कोई पैसा जमा कराने को दिया था हमारे पैसे जमा कराने वाले एजंट दूसरा है लेकिन गाउं का ही एक व्यक्ति जो चुनावी रंजिश रखते हुए बहकावे में लेकर हमसे जूटी प्रधान पती के खिलाफ शाजिस रश्वा रहा था जब हमें इस गलती का एहसास हुआ तो हमने प्रधान पती अर्जुन को लिखित में दे दिया है कि आपका उस कंपनी से हमारे पैसो को लेकर कोई लेना देना नहीं है और हमने आपके हाथ में कोई पैसा जमा कराने को नहीं दिया था हम किसी बहकावे में आ गए थे वही प्रधान पती अर्जुन राना का कहना है कि मेरे गाव के लोग किसी विरोधी पार्टी की एक व्यक्ति के बहकावे में आ गए थे जबकि मैं ना तो यूनिमैक्स प्राइवेट कंपनी का मालिक हूँ और ना ही डायरेक्टर और ना ही मेरे द्वारा इनके पैसे ही इनका एजेंट बनकर कभी कंपनी में जमा कराए गए थे मेरे खिलाब जूटी खबर सोचल मेडिया पर फैलाई जा रही है जिससे मेरी दिमागी हालत ठीक नहीं है और मैं परिवार भी काफी परिशानी से गुजर रहा हूँ अगर मेरे या मेरे परिवार के साथ कोई भी अपरिय घटना घटित होती है तो इसके जिम्मेदार मुझे बद्दाम करने वाले लोग ही होंगे यूनिमेक्स कंपनी थी जिसमें हमने पैसे डाले थे जो अर्जन परदान है उनका कोई लेना देना नहीं है ना हम कर रहा है कंपनी का आजेंट कोई और था अर्जन सिंग मटेया का परदान था अंकिया जा रहा है उनका कोई लेना देना नहीं जो है अजार तत खेला रहे हैं जो है अरजुन सिंखु उसमें कोई लेना देना नहीं है अजुड कंपनी है इसमें पैसा जबना किया था लेकिन अजन्ट कोई और था ठीक है गहां को एक ओ जो कि जो आएथे मेरे पास चाहिए पुर्व किसी कोई बहुत है असे ऑड़ा कर ग्रान प्रधान मट्याग अरजूत्सिकूश घ्रान पीजोंसे और उ recording लेकिन यह जो गाओं के लोग हैं मटिया के ही कुछ पैसे जिलके थे उन्हीं निमुझे बैकाया था कुछ मेरे ही गरामसभा के लोग मेरे खिलाब साजिस के तैस एक वीडियो बनवाई और उसे मुझे बदनाम करने के लिए पूरी साजिस अची गई जिसमें मेरे मान समान को भूर ठेंस पहुंचा जबकि यूनिमेक्स एगरोटेक इंडिया लिमिटेड करना मैं मालिक हूं औ और ना मैं इन से कभी पैसे लिए और ना मैं इनका इजन्ट हूं सिरफ इनोंने कुछ पत्रगारों के वेकाव में आकर या कुछ गाओं के विरोधी पाल्टी के वेकाव में आकर इनोंने मुझे बदनाम करने की साजिस अची और मैं इतना छुब्ध हूं मेरा परिवार इ परदान के घर पहुंचे हैं परदान जी इसे बात करेंगे बताएगी परदान जी क्या है पूरा मामला यह था कि मेरे गावबालों ने मेरे खिलाब रहे तो जान बाजी करी थी कि मैं उनके पैसे खा गया हूं और मैं एक कमपनी का मालिक हूं तो मैं आपके मादम से कहना चाहता हूं कि ना तो मैं इस कमपनी का मालिक हूं और ना मैं कभी उनसे पैसे लेने गया और ना लिया लिया होगा तो किसी और ने लिया लेकिन मैं मैंने पैसे कभी उनसे नहीं लिया और ना उनके पास कोई एविडेंस है ना साबूत है बस किसी जो किसी से गुम्राव करने के लिए और जब मुझे बदनाम किया गया तो मेरे मान समान को भॉठ थेंज पहुंची और मैं मैं क्या मेरा पूरा परिबार इस घटना से बला चुब्ध है और क्या कहूं बैस दुखी हूं आज हम पहुचे हैं हिंदोस्तान निश 24 की जो रिपोर्ट है यहां पर दिखाने के लिए पहुचे हैं और उन्होंने अपनी सारी बाते बताएं परदान जी ने अब देखते हैं कि गाओं वाले अब जो है आगे मुझे लगता है ऐसा कोई आगे प्लत्व गाओं में ना फ्यलाएं शितार गंचे हिंदोस्तान निश 24 के लिए दीपक भार्दवार्ट की लिपोर्ट